Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की अमेजिंग सरकारी नौकरी की भर्ती के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज़ की गई है रेलवे की तरफ से। जी हाँ, रेलवे की तरफ से ITI टेक्नीशियन की नई भर्ती और डिप्लोमा जेई वालों के लिए एंड बीटेक वालों के लिए जूनियर इंजीनियर एंड इंजीनियर की न्यू रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और एक परमानेंट सरकारी नौकरी है, बिल्कुल नई भर्ती निकाली गई है। वैकेंसी रिलीज की गई है राइट्स की तरफ से। RITES the part of railway, यानी कि रेलवे का ही एक डिपार्टमेंट है और यहीं से वैकेंसीज निकाली गई है, टोटली परमानेंट और सरकारी नौकरी। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, eligibility condition, selection process and application process वगैरह क्या होने वाली है। लेट स्टार्ट नाउ. आगे बढ़ने से पहले चैनल पे अगर आप नए हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको हमेशा मिलते रहे। आप ITI पास आउट हैं, आपने डिप्लोमा कर रखी हो या फिर आप बी बीटेक स्टूडेंट हैं, आप अपना ट्रेड अपना ब्रांच में ज़रूर कमेंट करके बताएं ताकि मैं आपको बता सकूं कि आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए या फिर एलिजिबल नहीं है। तो कमेंट में अपना ट्रेड ज़रूर बताएं गाइस। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, ये है आपका official notifications RITES limited. RITES limited actually में एक पीएसयू ऑर्गेनाइजेशन से है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इसको टोटली लीड करती है, यानी रेलवे ही है, उसका एक डिपार्टमेंट है, जैसे आपका डी एफ सी सी एल है ना, उसी प्रकार से राइट्स भी है। इरकॉन इंटरनेशनल हो गया, डी एफ सी सी एल हो गया, N R C T S L हो गया, ये सब सारे जो है द पार्ट ऑफ रेलवे. तो राइट्स एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है government of India, ministry of railway. ये पी एस यू जॉब है, तो इसमें सैलरी रेलवे से कहीं ज़्यादा मिलती है, क्योंकि पी एस यू में वही बात ही है। तो इसमें ITI technician की वैकेंसी निकाली गई है ग्रेड टू लेवल की। उसके बाद वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर जेई सुपरवाइजर लेवल की वैकेंसीज। स्पेशल ड्राइव की रिक्रूटमेंट है ये OBC, NCL, ST, SC and PW candidate के लिए। ओके, पोस्ट देखो, सबसे पहले टेक्नीशियन ग्रेड टू की पोस्ट पर वैकेंसीज है, ज़्यादा वैकेंसी नहीं है, पंद्रह वैकेंसी निकाली गई है, बट परमानेंट सरकारी नौकरी as a ITI technician. Technician same वही टेक्नीशियन जो आरआरबी टेक्नीशियन की अभी फॉर्म ऑनलाइन फिल्म दोबारा से चालू हुई है, वैकेंसी बढ़ के, सेम एप्लीकेशन सेम वैकेंसीज और सेम पोस्ट यही है, लेकिन सैलरी आपको आरआरबी टेक्नीशियन से कहीं ज़्यादा मिलेगी। इसकी अगर आप एज लिमिट देखे जाओ तो अठारह साल से लेकर तीस साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को आराम से अप्लाई कर सकता है। क्वालिफिकेशंस देख लो, क्योंकि मस्ट क्वालिफिकेशंस ही ज़रूरी है। तो टेंथ पास प्लस ITI होनी चाहिए ट्रेडमैनशिप के पास, यानी कि आपका ज़रूरी नहीं कि अप्रेंटिसशिप होना, अदरवाइज आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी हो टेंथ पास करके, बिना ITI का आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो ITI चाहिए ही चाहिए। वैकेंसीज के अनुसार ट्रेड देख लो, ट्रेड निकाली गई है सिविल इंजीनियरिंग असिस्टेंट में ड्राफ्टमैन सिविल में, सर्वेयर में एंड कैड ऑपरेटर में। यानी कि आपकी जो पॉपुलर ट्रेड है वो ट्रेड की वैकेंसीज नहीं है, लेकिन मिनिमम ट्रेड की जो रिक्रूटमेंट है जो बहुत कम निकलती है उसकी वैकेंसी निकाल दी गई है गाइस। तो वैकेंसी निकाली गई है, आप देख सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग यानी कि ड्राफ्टमैन सिविल के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि डिपार्टमेंट आपका सिविल इंजीनियरिंग में है। अदरवाइज आपने आईटीआई सर्वेयर ट्रेड में कर रखी हो, माइनिंग सर्वेयर में, तो वो कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकता है। एक कैड ऑपरेटर होता है, हालांकि डिप्लोमा वाले ऑटो कैड डिजाइन सीखते हैं, लेकिन आपका आईटीआई स्टूडेंट का एक ट्रेड होता है कैड ऑपरेटर या फिर ड्राफ्टमैन कैड ऑपरेटर, तो वो ट्रेड का भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा गया है। और भी पोस्ट है, आप सभी कैंडिडेट के लिए वेट करना, बहुत सारी पोस्टें अभी निकाली गई। ये पहली नोटिफिकेशन है, दूसरी नोटिफिकेशन हम अभी देखने वाले हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की मैं बात करूं तो फॉर्म की स्क्रूटनी होती है और उसी के बेसिस पे आपको फॉर डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए आपको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। एंड आपका इंटरव्यूज होगा, असेसमेंट टेस्ट भी लिया जाएगा, फाइनली आपका रिटन टेस्ट होगा, जो कि रिटन टेस्ट आप क्वालिफाई करोगे, देन आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद ही आपको जॉब्स यहाँ पर मिलने वाली है। ओके, सैलरी की अगर डिस्कस करेंगे इस टेक्नीशियन ग्रेड टू बीस हज़ार ग्रेड पे से लेकर यानी बीस हज़ार से लेकर छियासठ हज़ार तक सैलरी मिलेगी, यानी अप्रॉक्सीमेटली लगभग लगभग साढ़े सात लाख का पैकेज आपको देने वाली है। अगर टेक्नीशियन ग्रेड थ्री यानी रेलवे में आपकी जॉब लगती है तो मात्र आपको चार लाख एलपीए की जॉब देती है, ये आपको डायरेक्टली दे रही है साढ़े सात लाख का। यानी मान लो कि मंथली आपकी जो सैलरी होगी लगभग लगभग साठ से बासठ हज़ार पर मंथ होने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी होगा जनरल ओबीसी का छः सौ रुपये, जनरल की वैकेंसी नहीं है बट ओबीसी कैंडिडेट छः सौ रुपये, E W S, S T S C, P W D वालों के लिए मात्र तीन सौ रुपये आपको लगने वाला है। फ़ी पेमेंट आपको करना होगा ऑनलाइन सारी चीज़ें। इंडिया के छः लोकेशंस में आपके रिटन टेस्ट कंडक्ट कराई जा सकती है, जिसमें से यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन किया गया वहाँ पे होगी। ओके, सिलेबस बताया गया है रिटन टेस्ट का, आप एक बार इसको ज़रूर चेक कर सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। फॉर्म फिलअप की मैं अगर इसकी बात करूं तो आठ नवंबर 2024 तक लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो ये रही टेक्नीशियन की पहली नोटिफिकेशन। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन की ओर। सो गाइस, ये है आपकी दूसरी नोटिफिकेशंस। ये रिक्रूटमेंट आपकी प्रोफेशनल जो बेसिस पे होगा, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ये जॉब है, वो वैकेंसी जो कि आपकी परमानेंट बेसिस पे था। ये वैकेंसी देख सकते हैं। कुछ वैकेंसी आपकी सर्वेयर की देखने को मिलेगी, बाकी सारी पोस्टें इंजीनियर की है। जे यानी कि जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी सारी है, ट्रैक में, सिविल में, S N T, electrical, O H E operator, power and designer में। ओके, और इसकी जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप की 25 अक्टूबर 2024 तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एक्सपीरियंस वेरी होगा, जैसे साइट इंजीनियर ट्रैक में वैकेंसी है, जितनी भी पोस्टें हैं मान लो डिप्लोमा के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और बी बीटेक के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। बट सारे कैंडिडेट को एक्सपीरियंस कंपलसरी होगा। ITI वालों के लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बट इसमें डिप्लोमा और बीटेक वालों का एक्सपीरियंस है। ट्रैक में अप्लाई करने के लिए सिविल इंजीनियरिंग चाहिए और डिप्लोमा सिविल जेई वालों के लिए इसमें भी सिविल इंजीनियरिंग चाहिए। सिविल में साइट सुपरवाइजर जो साइट सर्वेयर की वैकेंसीज है, इसमें भी डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग। एसएनटी में अप्लाई करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन टेलीकम्युनिकेशन के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एलिजिबल होगा, चाहे डिप्लोमा हो या फिर बीटेक किया हो। ओ एच ई पावर में यहाँ पर भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। पावर की मैं बात करूँ इसमें साइट इंजीनियर में तो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एंड लास्ट में साइट सर्वेयर एस्टिमेटर डिजाइनर के लिए, तो इसमें बीटेक आपने कर रखी हो जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस कंपलसरी होगा डिप्लोमा के लिए five year, BTech sorry BTech के लिए फाइव ईयर एंड डिप्लोमा के लिए मिनिमम एट ईयर का। तो एक्सपीरियंस यहाँ पर सारा चीज़ मेंशन है अलग अलग बेस पे, आप उसके अनुसार फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बट ITI वाले ओनली फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और इसमें भी इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होगा, एक्सपीरियंस वेरी करता है आपका किस बेसिस पे। एज लिमिट बहुत अच्छा खासा है, तो टेंशन लेने की बात नहीं है इसमें। सैलरी की मैं बात करूं तो सैलरी बहुत ज़्यादा मिलती है, अप्रॉक्सीमेटली पैंतालीस हज़ार प्लस आपको सैलरी यहाँ पर मिलेगी। ये कॉन्ट्रैक्ट है फिर भी इसमें एप्लीकेशन फ़ी कोई चार्ज नहीं है, बट वो परमानेंट था इसीलिए एप्लीकेशन चार्ज उसमें लगने वाला है। ओके, दोनों में कंपेयर समझ में आ गई। ये एक कॉन्ट्रैक्ट जॉब है, वो पहले वाली परमानेंट थी। इंटरव्यू के बेसिस पे होगा, उसमें रिटन एग्जाम्स भी होगा। पच्चीस अक्टूबर तक ये लास्ट डेट है। सो जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं आप यहाँ पे जा सकते हैं, क्योंकि वॉक इन इंटरव्यू जो वो लगा तेईस से पच्चीस अक्टूबर तक ही चलेगी। तो आपको फॉर्म भी अप्लाई करना है, ये कि नहीं, ये आपका ऑफलाइन फॉर्म है, सॉरी ये आपका डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट है जिसको आप लेकर जाना होगा एक बार चेक करके, जिस दिन इंटरव्यू होगी वो आपको एक लेकर विजिट करना होगा। ओके, दोनों नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, अप्लाई कर सकते हैं दोनों का। ITI वालों अगर आप एलिजिबल हैं तो वो फॉर्म मौका मत छोड़ना, फ्रेशर है और परमानेंट जॉब है। बाकी बात वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो so please like share and subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।